नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोग का हमारे चैनल INDIAN KISAN चैनल में स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो को आप देख रहे होंगे, खाली खेत की वीडियो में क्यों बना रहा हूँ, क्यों दिखा रहा हूँ, आप लोग सोच रहे होंगे। सारे हमारे किसान भाई का सवाल था कि आप अपने खेत की तैयारी किस प्रकार से करते हो। जैसे कि जो हमारे काफ़ी किसान भाई पलेवा गन्ने यानी गेहूँ कटाई करने के बाद में गन्ने की बुआई करने जा रहे हैं। जैसे कि हमारा ये खेत मैं आपको जो दिखा रहा हूँ, ये हमारा करीब 1.5 एकड़, करीब 9 बीघे यानी कि 1.5 एकड़ खेत आसपास खेत है। और इसमें हमने अभी 16 तारीख को सिंचाई करी थी और हम इसमें पलेवा गन्ना करने जा रहे हैं। तो काफ़ी सारे हमारे किसान भाई का सवाल था कि हम पलेवा गन्ना किस प्रकार से करें जिससे हमारी जो पैदावार वो अच्छी निकल करके आए गन्ने की, और ऐसे कौन कौन से कार्य करना है। तो इसके लिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ खाली खेत में। आप जैसे कि देख रहे हैं ये खाली खेत, तो आपको ऐसे कौन कौन से कार्य करना है तो मैं आपको लाइव ग्राउंड पर दिखा रहा हूँ। तो आप इन चीज़ों को अगर आप करते हैं तो अपने गन्ने की फसल से बेहद अच्छा पैदावार ले सकते हैं। जैसे कि आप पीछे देख रहे हैं ये हैरो हमारा है, हैरो इसलिए हमने ला के रखा है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त जानकारी मिलने वाली है। अगर आप पलेवा गन्ना करने जा रहे हैं गेहूं कटाई के बाद और आप अच्छा पैदावार लेना चाहते हैं गन्ने से, तो आप किस प्रकार से ले सकते हैं, कौन कौन से आपको कार्य करना है और कौन कौन सी सावधानियाँ रखनी है। तो इसके लिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक बने रहिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए तो कृपया करके हमारे चैनल INDIAN KISAN को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलिएगा और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें हमारे दोस्तों के साथ, अपने किसान भाइयों के साथ, जिससे जो हमारी बातें, हमारी जानकारी उन सभी किसान भाइयों तक पहुँच कर वो पलेवा गन्ना करने जाना है तो उससे अच्छा रिकॉर्ड पैदावार ले सके। तो आइएगा हम शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो जैसे कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये हमारा आप देख रहे हैं 9 बीघे यानी कि 1.5 एकड़ के आसपास खेत है और हमने इसमें 16 तारीख को सिंचाई करी थी। सिंचाई करने का ये होता है किसान में कि काफ़ी मैंने किसान में सूखे में गन्ने की बुआई करते हैं, लेकिन मैं आपको सलाह देना चाहूँगा कि आप अगर पलेवा मतलब गेहूँ कटाई करने के बाद जा रहे हैं, खेत में आपकी कितनी भी नमी हो, भले चाहे बारिश हुई हो, लेकिन आपको ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको पहले सिंचाई करना है। अगर आपके खेत में नमी, आप हल्की सिंचाई करें, क्यारी से पानी उतार के दूसरी क्यारी में सिंचाई करें, लेकिन आपको सिंचाई अवश्य करना है और पलेवा करना, तभी आपको पलेवा करके गन्ने की बुआई करना है। पहली गलती आपको ये नहीं करना है, आपको अच्छी तरीके से सिंचाई करना है और उसके बाद में खेत की जुताई करना है। जैसे कि आप देख रहे हैं हमारा ये हैरो खड़ा है और इसमें अभी थोड़ी देर के बाद में जुताई स्टार्ट हो जाएगी। तो हमने 16 तारीख को इसमें सिंचाई करी थी, यानी कि आज हो गई 20 तारीख, और 20 तारीख को आज हम जुताई कर रहे हैं। और हमारा सामने देख रहे हैं वो पीछे आप देख रहे हैं ये हमारा बीज खड़ा है गन्ने का। तो यानी कि 16 तारीख हमारा 4 दिन के बाद हम जुताई कर रहे हैं और शाम को इसमें गन्ने की बीज चला रही है और कल 21 तारीख को हम गन्ने की बुआई कर देंगे। गन्ने की बुआई करते समय ध्यान रखना है कि जैसे आप देख रहे हैं हमारे यहाँ पे सड़े हुए गोबर की खाद के टीले लगे हुए, हमने सड़े हुए गोबर की खाद भी डाल रखी है इसमें। तो जुताई करेंगे, पहले हम हैरो से जुताई करेंगे, फिर कल्टीवेटर जुताई करेंगे, उसके बाद में रूटावेटर, यानी कि 3 बार हम जुताई करेंगे और उसके बाद में 2 बार पटेला लगाएंगे और उसके बाद में हम खेत हमारा तैयार हो जाएगा। अगर आप इस तरीके से करते हैं, पहले आपको पलेवा करना है, अच्छी तरीके से सिंचाई करना है, उसके 4 से 5 दिन का, क्योंकि टेम्परेचर इतना अधिक है, 4 दिन में आराम से ऊँट हमारे खेत में खेत खुशक हो जा रहा है। तो आप आराम से जुताई कर सकते हैं। जुताई करने के बाद अगर आपके पास सड़े गोबर की खाद की व्यवस्था है तो आप उस खाद को डाल के अच्छे तरीके से खेत की जुताई, यानी कि कम से कम आपको एक बार हैरो से नहीं तो दो बार हम हैरो से जुताई करेंगे, एक बार कल्टीवेटर से और एक बार रोटावेटर, यानी कि चार बार हम जुताई करेंगे। इससे हमारा खेत एकदम बारीक हो जाएगा, एकदम मलाई की तरह हो जाएगा। और उसके बाद हम पटेला लाएंगे और उसके बाद हम गन्ने की बुआई कर देंगे। गन्ने की बुआई करते समय हम कोई भी अधिक खादों का प्रयोग नहीं करेंगे। आपको आगे वीडियो में देखेगा कि मैं कौन कौन सी खादों का प्रयोग कर रहा हूँ। आप इन वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। गन्ने की मैं आपको मोटा मोटा बताता हूँ, मैं बस यूरिया का प्रयोग करूँगा और NPK का प्रयोग करूँगा और फटेरा का प्रयोग करूँगा, इन तीन चीज़ों का प्रयोग करूँगा और उसके बाद में गन्ने की बुआई करूँगा। इस तरीके से गन्ने की बुआई करते हैं तो आप अपने गन्ने के फल से बहुत ही अच्छा जवाब ले सकते हैं। आपका जर्मिनेशन होगा वह करीब 80 से 85% होगा, 100% तो कहीं पर भी नहीं होता है। वो सब गलत बातें बताते हैं जो बोलते हैं कि 100% जर्मिनेशन ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आप 80 से 90 85% आराम से जर्मिनेशन ले सकते हैं और आपका जो पैदावार होगा वो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से होगा। और उसमें एक चीज़ और है, आपके खेत में नमी बरकरार रहेगी। आप जो पहले सिंचाई करेंगे उसके बारे में वीडियो बना चुका हूँ कि पहले सिंचाई आपको कब करना है और उसके साथ में कौन कौन सी खादों का प्रयोग करना है, इसके ऊपर मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूँ, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे खेत की जुताई कंप्लीट हो चुकी है, उसमें पटेला भी लगा दिया गया है, यानी कि इसमें दो बार हमने हैरो से जुताई करी थी और दो बार पटेला लगा दिया। अब इसके बाद हम कल्टीवेटर से एक बार जुताई करेंगे और उसके बाद में रोटावेटर से, फिर उसके बाद हम पटेला लगाएंगे। तो इसके बाद हमारा खेत जो है एकदम तैयार हो जाएगा और उसके बाद में हमारे गन्ने की बीज की छलाई आज स्टार्ट होगी, कल मॉर्निंग में गन्ने की बुआई स्टार्ट हो जाएगी। तो अगर आप इस तरीके से करते हैं खेत की प्रिपरेशन, khet ki taiyari, तो आप अपने गन्ने से 80 से लेकर 90% तक जमाव ले सकते हैं और उससे अच्छा पैदावार निकलेगा, क्योंकि आपका जर्मिनेशन अच्छा होगा तो आपकी पैदावार भी अच्छी होगी।
जैसे कि अब बात करते हैं कि गन्ना बुआई करते समय कौन कौन सी खाद का प्रयोग करना चाहिए। जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा, ये हमारा DAP एक कट्टा हम यहाँ पे एक बोरी DAP ले रहे हैं, दिखाना चाहूँगा मैं आपको DAP। और उसके साथ में अगर हम बात करें इंसेक्टिसाइड की, कौन से इंसेक्टिसाइड का प्रयोग करना चाहिए, तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये हमने लिया है सिंतारा प्रो। इसमें अगर हम बात करें कंटेंट की तो थाइमेथोक्सम 30% FS form में है। और इसके साथ में हम ले रहे हैं यूरिया, दिखाना चाहूँगा मैं आपको यूरिया। एक एकड़ में हम ले रहे हैं एक बैग यूरिया ले रहे हैं, एक बैग हमने DAP लिया और उसके साथ में हम इंसेक्टिसाइड जो मैंने आपको बताया सिंतारा नाम से थाइमेथोक्सम सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड है। तो आप इस तरीके से अगर आप इस डोज का प्रयोग करेंगे तभी अपने गन्ने के बल से अच्छा जवाब दे सकते हैं। कहने का बात ये है कि काफ़ी सारे किसान बहुत सारी चीज़ों का प्रयोग करते हैं, लेकिन ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि ज़्यादा आप पैसे बर्बादी करेंगे तो कोई भी फ़ायदा आपको होने वाला नहीं है। तो जो बेसिक सी चीज़ें, बस बेसिक सी चीज़ों का ही प्रयोग करेंगे तब आप अच्छा रिजल्ट ले पाएंगे। बस।